बाबा भोलेनाथ की त्रिशूल पर टिकी हुई काशी नगरी है। आदरणीय श्री काशीनाथ एमएलसी जी हैं, उनके साथ हुआ है सुरेंद्र यादव, सभी कलाकारों के विजय लाल यादव जी के, उमा देवी बैरागन कहाँ चली गई उसका पता नहीं चला। नहीं तो वो एक भारतीय नारी का क्या लिबास होना चाहिए, पोशाक होना चाहिए। हमने कहा कि बिरहा वह समुंदर है जिसमें हर प्रकार की मोती मिलती है।
नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं Soul Up hindi। दोस्तों, बिरहा जगत के कलाकारों के इंटरव्यू के सफ़र में एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत है। और आज मैं उपस्थित हूं भारत की सांस्कृतिक और आध्यात्मिक नगरी कही जाती है काशी, जिसे आज वाराणसी के नाम से जाना जाता है, और वहीं पर आज मौजूद हूं और हमारे साथ एक बिरहा कलाकार हैं, उनसे मैं बात करूंगा और इनके इस स्वर में परिचय आप लोग, आप लोगों को ये बताएंगे। अ, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका सर। एक परिचय छोटा सा बता दीजिए अपना दर्शकों को।
दर्शक बंधु, हम गायक कलाकार भोजपुरी बिरहा विधा के satish chandra yadav, हम यहीं से रहकर इस बनारस की पुण्य प्रांत भूमि जो बाबा भोलेनाथ की त्रिशूल पर टिकी हुई काशी नगरी है, हम यहीं रह करके बिरहा के माध्यम से हम लोगों के बीच में जाकर अपनी सेवा करते हैं, इंटरटेनमेंट करते हैं।
जी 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 जी। अ, आप लोग बिरहा, जो विधा है सबसे प्राचीन विधा कही जाती है बिरहा, उसको आप लोगों ने, आप जैसे लोग हैं और भी महान कलाकार हुए बिरहा के, आप लोग अ, इसको विधा को आगे लेकर चल रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है।
जी जी।
लेकिन हम आपसे जानना चाहेंगे, हम ये जानना, अ, जानने के लिए आए हैं आपसे कि आपके संघर्ष जो बिरहा के प्रति हैं, कितना संघर्ष है। और, अ, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि क्या आपके परिवार में कोई पहले से बिरहा गायक कलाकार था या नहीं?
नहीं, हमारे परिवार में कोई पहले बिरहा गायक नहीं था, कोई
कोई नहीं, दादा से लेके पिताजी तक कोई नहीं।
नहीं। हमारे पिताजी थोड़ा सा फिल्म वगैरह की गीतें गाते थे और माता जी भी भोजपुरी वगैरह जो माताएं बहनें गाती हैं वो सब गाती थी, स्वर था और गाते थे लोग।
हम्म, हम्म,
लेकिन हमारे पिताजी चाहे हमारे पूर्वज जो भी रहे हैं, बिरहा विधा में कोई नहीं था।
अच्छा, तो आपको कैसे लगा कि मुझे बिरहा गाना चाहिए?
हाँ, हमको ये लगा कि हमारे थोड़ी ही दूरी पर हमारी जन्मभूमि बलिया ज़िले में है और हम जय जखाड़ जद्दू घराने से बिलोंग करते हैं और हमारा घराना जो है बेसवान बलिया, वहाँ से जो कलाकार थे हमारे उस्ताद आदरणीय श्री श्री नारायण जी और उनके पिताजी थे, तमाम लोग बिरहा ऐसे ऐसे प्रस्तुत किए जिसको सुनने के बाद ये लगा कि आज बिरहा के माध्यम से, संगीत के माध्यम से हम लोगों को एक जन संदेश देते हैं, एक दर्शन कराते हैं वास्तविकता का संगीत के माध्यम से।
अच्छा।
तो थोड़ा सा हमारे अंदर एक जागरूकता पैदा हुई कि आखिर सुर है, स्वर है, ज्ञान है, पढ़े लिखे हैं, थोड़ा सा इन लोगों के बीच में इसको दिया जाए ताकि लोग सच को समझें।
हम्म।
जो घटनाएं होती हैं, कभी इतिहास लिख करके, कभी बिरहा के माध्यम से हम लोग पूरे इस समाज को जागरूक करते हैं कि जो समाज में बुराइयां व्याप्त हैं, कुरीतियां व्याप्त हैं, उसको हम लोग संगीत के माध्यम से, बिरहा के माध्यम से दूर करते हैं ताकि लोग बिरहा सुनें और बिरहा सुन करके उससे प्रेरणा लें कि आखिर बिरहा के कलाकार कितना चिंतन करने के बाद, चाहे गायक हो चाहे कवि हो, सर्वश्रेष्ठ भूमिका तो कवि लोगों की है, जो चिंतन करके कहाँ से मोती निकाल करके इस समाज को दिशा देते हैं। बार बार उन कवियों का भी हम हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन करते हैं, चरण स्पर्श करते हैं कि वो लोग कितना तपाते हैं अपने आप को। स्वर देना, स्वर के माध्यम से कौन गीत कहाँ पर अच्छी लगेगी उस बिरहा में पेश करके, चाहे वो आल्हा के रूप में आवे, चाहे कोई भोजपुरी गीत के रूप में आवे, चाहे फिल्म के रूप में आवे, चाहे गज़ल के रूप में आवे, और सारी चीज़ों को मिला करके एक बिरहा की कहानी है जिससे एक जीवन का दर्शन भी होता है कि हमें जीवन कैसे जीना चाहिए। ये बिरहा इस समाज को देता है ताकि जो अत्याचार, अनाचार, दुराचार, व्यभिचार जो कुछ भी हो जाता है समाज में, वो हम और आपके बीच में ही ये समाज के लोग आते हैं और करते हैं, जिसकी घटना को हम लोग प्रस्तुत करके बिरहा के माध्यम से लोगों को जताते हैं कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए समाज में, सबको जीवन जीने का अधिकार है। अत्याचार, अनाचार जो कुछ भी घटनाएं करते हैं लोग, इतिहास पहले होता था तो लोग इतिहास लिख देते थे, लेकिन संगीत के माध्यम से बिरहा इस समाज को सुधारने का काम करता है।
हम्म। अच्छा, बिरहा के अलावा और भी कुछ करते हैं आप?
ताकि एक
क्योंकि अ, इस समय बहुत कम लोग हैं जो एक बिरहा से ही अपना जीवन यापन कर लेते हैं।
जी।
आप जीवन में और भी कुछ करते हैं?
अब बिरहा के बाद हम वही टीचिंग का काम करते हैं, पढ़ाते हैं, और कोई दूसरा काम तो है नहीं, बिरहा और टीचिंग।
हम्म, बच्चों को पढ़ाते हैं। हम्म, हम्म, मतलब वही जीवन यापन के लिए वो है। हम्म, तो बिरहा का प्रोग्राम जैसे किन किन लोगों के साथ आपका हुआ है?
बिरहा का प्रोग्राम तो आदरणीय श्री हमारे गुरु ओम प्रकाश जी भी हैं, परशुराम जी हैं, आदरणीय श्री काशीनाथ एमएलसी जी हैं, उनके साथ हुआ है, सुरेंद्र यादव, सभी कलाकारों के विजय लाल यादव जी के साथ हुआ है और हीरा उस्ताद के साथ हुआ है। तमाम जितने पुराने कलाकार हैं, राम जन्म जाबाज जी हैं, सुरेंद्र यादव हैं बलिया के, उनके साथ हुआ है और बहुत कार्यक्रम होता है। चूँकि ये लड़कियां भी आ गईं बिरहा जगत में, तो पंचानवे छियानवे से ये लड़कियां आईं।
हम्म, अच्छा, महिलाओं की अगर हम बात करें, महिलाओं के साथ किन किन के साथ हुआ है आपका बिरहा?
अब महिलाओं में सबसे पहले तो ये गीता त्यागी आई, उनसे पहले उमा देवी बैरागन आई और हमारे उस्ताद ओम प्रकाश जी भी उनसे सबसे पहले अधिक वही प्रोग्राम गाए।
हम्म,
फिर उसके बाद कुछ प्रोग्राम गाने के बाद उमा देवी बैरागन कहाँ चली गई उसका पता नहीं चला। नहीं तो वो एक भारतीय नारी का क्या लिबास होना चाहिए, पोशाक होना चाहिए, साड़ी पहन करके अपना सिर्फ उसका चेहरा दिखता था और ये दोनों बस हाथ, और सिस्टमेटिक ढंग से जो भारतीय लिबास है नारियों का और पुरुषों का, तो नारी की शोभा जो है वो साड़ी पहन करके अगर कोई प्रस्तुतिकरण करती है तो एक मर्यादा रहती है, और पुरुष धोती कुर्ता पहन करके बिरहा की प्रस्तुति करता है। वो उमा देवी बैरागन जो थी वो सबसे पहले बिरहा में आई और हम तो उनसे नहीं गा पाए, लेकिन हमारे उस्ताद गुरुजी आदरणीय ओम प्रकाश जी गाए उनके साथ, और बहुत अधिक भीड़, बहुत अधिक भीड़ हुई, जिसमें उसके बाद गीता त्यागी आई, अनीता राज आई, सबसे हमने कार्यक्रम किया, कविता कृष्णमूर्ति आई, ऐसे रजनीगंधा वगैरह जो कुछ भी कलाकार हैं लेडीज में, मीरा मूर्ति हैं, सब लोग उनके साथ हम लोगों का कार्यक्रम हुआ है, बहुत कार्यक्रम हुआ है।
जी जी।
जी।
हम्म, तो कई लोगों के साथ आपका प्रोग्राम भी हो चुका है। तो परिवार में कितना सपोर्ट रहा बिरहा के प्रति आपका? लोग क्या कहते थे कि नहीं गाइए या मना किया गया कभी आपको? कितना संघर्ष रहा ये सब?
देखिए, हमारे परिवार में तो हमारा परिवार सुशिक्षित परिवार था। हमारे चाचा जी, दो चाचा हेडमास्टर थे प्राइमरी स्कूल के, और पिताजी हमारे राजस्व विभाग में ऑडिटर थे।
और भाई वगैरह जेई हैं और हमारे भाई पिताजी की जगह पे पिताजी का देहांत हो गया तो उसके बाद हमारे भैया जी को सर्विस मिली। और हमारे छोटे भाई है वो भी प्राइमरी के टीचर हैं, उनकी पत्नी भी टीचर है। पढ़ा लिखा परिवार हम लोगों का सुशिक्षित परिवार है। लेकिन कोई इसका विरोध नहीं किया कि मत गाओ। वो लोग कहते थे कि भाई जो तुम दिल मन से अगर तुम इसी में तुम्हारा मन लगता है तो करो, लेकिन अच्छे ढंग से करो।
हम्म।
तो हमको जितना प्रयास हुआ, जितना भाग्य और किस्मत का भी एक संयोग होता है ना, कि जिसको चाहे होनी कह लें चाहे भाग्य कह लें, अपना प्रयास करते रहे और जहाँ तक सफलता मिलनी थी मिली। और प्रयास अभी तक उम्र समय भाई संगीत के लिए कोई बाधा नहीं होता, चल रहा है। और कहाँ तक कीर्ति जाएगी, कहाँ तक स्वर का आलाप जाएगा, कोई कहा नहीं जा सकता, लेकिन सेवा करते हैं। हमारे परिवार के लोग सारे लोग ये कहते रहे कि भाई ठीक है, कोई चीज़ हो, अच्छी चीज़ हो, समाज को दिशा देने का काम है तो हम लोग आपके साथ हैं। कोई ये नहीं कहा कि मत गाइए और हम लोग आपके साथ नहीं रहेंगे। हाँ, लेकिन ये रहे, उन लोगों को ये ख्याल था कि भाई बिरहा से लाइफ भी बर्बाद हो सकती है। एक प्रकार का ऐसा संघर्ष है जिसमें व्यक्ति सफल भी हो सकता है, असफल भी हो सकता है। तो जीवन तो एक संघर्ष है, उठना गिरना लगा रहता है।
तो क्या लगा आपको कि लगता है या घर वालों को लगता है कि आप बिरहा में सफल हुए कि असफल?
नहीं, इतना लोगों के साथ हमारा कार्यक्रम होने लगा, अलग अलग सब जगहों पे सब चर्चा होने लगी, तो उन लोगों को संतुष्टि मिलने लगी। अब तो घर वाले हमारे भाई सब लोग अपने अपने में जुटे रहते थे, लेकिन हम अपनी अलग विधा ये सोच लिए, विचार लिए, इसी में संगीत में मन लग गया, अपना बिरहा प्रस्तुति करने लगे। लेकिन परिवार वाले उसके बाद जब हमारी ख्याति बढ़ने लगी तो सब लोग और खुल करके सपोर्ट करने लगे और गर्व से भी कहने लगे कि मेरा भाई है, मेरा लड़का है, मेरा भतीजा है।
हम्म। हम्म। अच्छा, बिरहा गाते गाते, क्योंकि बिरहा में बड़ा ही उतार चढ़ाव हुआ है, आप आपको भी लगा होगा कि बिरहा में बहुत उतार चढ़ाव हुआ है और अब की बिरहा और पहले के बिरहा में बहुत फ़र्क रहा होगा, वो आप खुद ही जानते होंगे, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
ऐसे। हाँ। हाँ, फर्क है जी। देखिए, आज के बिरहे में पहले जो था बिरहा दो होता था। पहले दो बिरहा एक गवैया कलाकार गाता था और उसके बाद दूसरा कलाकार एक एक बिरहा तो उसका जवाब देता था और दूसरा अपना बिरहा वो बढ़ाता था गा करके कि इसका जवाब में वो गवैया गाएगा।
हम्म, जी।
लेकिन अब क्या हो गया, धीरे धीरे समय जब परिवर्तित होने लगा तो लोग अब एक ही बिरहा गाते हैं, चाहे जिस तरह की बिरहा हो, आप एक तरह का गा लिए और वो कलाकार उधर का जो मन आया वो गा लिया, जिसकी वजह है कि आज थोड़ा सा हरास हुआ बिरहा का। और उत्थान तब होता है जब कंपैरिजन होता है, एक दूसरे में जब तुलना होती है, जवाब सवाल होता है, तो कलाकार की विधा और कलाकार का उत्थान होता है। जिसका जितना विवेक है, जितना स्वर है, जितनी कारीगरी है, जितनी कला है, उसके अनुसार वो प्रस्तुत करता था। अब अब क्या हो गया कि अपने मन का जो हुआ हम गाए, जो हुआ वो गाए, जिसका नतीजा है कि जवाब सवाल नहीं हो पाता तो पब्लिक आनंद नहीं पाती है। पब्लिक क्षणिक सुख के लिए धुन वगैरह छोटी मोटी धुनें भोजपुरी की लोग गा करके आनंद दे लेते हैं, उसका कोई मतलब नहीं रह जाता। वो पानी पर की लकीर हो गई। इस तरह पानी पे लकीर खींचे तुरंत बुझ जाती है। उसी तरह से पत्थर की लकीर पहले थी कि बिरहा का कंपटीशन होता था, जवाब सवाल होते थे, माकूल जवाब मिलता था तो पब्लिक संतुष्ट होती थी कि नहीं ये कलाकार अच्छा है, माकूल जवाब दे करके और अपने बिरहा की प्रस्तुति किया है। लेकिन आज उसका ह्रास है, जिसके वजह से बिरहा का थोड़ा सा ग्राफ नीचे गिरना शुरू हुआ है। और दूसरी चीज़ उसमें यह भी सहायक है कि मीडिया इतनी हो गई कि लोग घर बैठे टीवी में, मोबाइल में सब जगह अपना देख लेते हैं, सुन लेते हैं बिरहा,
हम्म, मंच पर होता है तो कोई नहीं जाता।
नहीं जानता। वही कहता है कि जब हमको घर में ही, हमारे हाथ में ही मोबाइल है, हम सब कुछ देख लेंगे, कर लेंगे, तो फिर क्या प्रोग्राम से मतलब है। लेकिन इससे थोड़ा सा उसका ग्राफ गिरता है बिरहा का। नहीं तो बिरहा वह हमारे समझ से कि बिरहा वह समुंदर है, चाहे सौंदर्य का समुंदर कह लीजिए, चाहे संगीत का समुंदर कह लीजिए, बिरहा हर चीज़ को पुष्ट करता है। इसलिए कि बिरहा में दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको बिरहा के कलाकार छोड़ दिए हों। पुराने से पुराने कलाकार जितने भी रहे हैं, सब ये एक ऐसी ऐसी प्रस्तुति लोग किए हैं कि जिसको सुनने के बाद यह होता था कि बिरहा के बाद कुछ है ही नहीं है। आज तो बिरहा लोग नाच करके, कलाकार जब डांस करता है वो भी कहता है कि ये कला है, लेकिन ये बिरहा को नाच में परिणत मत कीजिए। बिरहा में नौ रसों का रसास्वादन होता है, बिरहा के पास वो क्षमता है, बिरहा विधा के पास क्षमता है। लेकिन कलाकार नाच रहा है, एक नाचना शुरू किया तो दूसरा भी नाचना शुरू करता है, करता है। तो भाई आर्केस्ट्रा खोल लो ना, आर्केस्ट्रा चलाओ, पहले ड्रामा पार्टियां चलती थी, तमाम लोग नाचते थे। और आज बिरहा को वो सारी चीज़ें, सारी विधाएं जो ड्रामा की थी वो सब लुप्त हो गई। आज बिरहा भी उसी कगार पे, उसका ग्राफ गिरने का यही कारण है कि भाई नाच अगर बंद कर दिया जाए, बिरहा की कसौटी पे गीत हो, अगर वीर रस का बिरहा गाता था गवैया तो समझ में आता था कि पूरी जनता में जोश दौड़ पड़ा है। अगर रणभूमि में अगर लड़ाई लड़ रहा है जवान तो बिरहा का कलाकार यह प्रस्तुत करके बता देता था कि लड़ ललकार करके लड़ाई हो रही है। करुण रस का गाता है तो आंखों से आंसू गिरते हैं, हृदय पसीज करके आंखों से निकलना शुरू कर देता है अपनी वेदना को। लेकिन आज ग्राफ गिरने का यही कारण है, नहीं तो आज भी अगर साक्षात प्रदर्शन किया जाए तो बिरहा विधा के सामने सारी विधाएं फीकी पड़ जाएंगी। हमने कहा कि बिरहा वह समुंदर है जिसमें हर प्रकार की मोती मिलती है। बिरहा वह प्रतिष्ठा है जिसमें जो नाच गान करती थी लड़कियां, बिरहा के मंच पे आई, उनका सम्मान बढ़ गया। नहीं तो वही नाच में, वही ड्रामा पार्टी में नाचती थी तो लोग पैसे पर बुला करके उनके साथ किस तरह का व्यवहार करते थे और वही बता सकती हैं। लेकिन उसको सुनने और देखने के बाद लोग उसको तवायफ भी नहीं कहते, रंडी कह लेते थे, उसका अपमान होता था। लेकिन वो सोचती थी कि पैसा से सब कुछ है, तो पैसा कमाने के लिए तो वो किया, लेकिन प्रतिष्ठा की जब लालच हुई कि नहीं प्रतिष्ठा पैसे से बढ़ करके है, तो उसने बिरहा विधा को अटेंड कर लिया। और बिरहा विधा विधा को जब अटेंड किया तो उसमें सम्मान मिलना शुरू हो गया। वही श्रोता, वही देखने वाला, सुनने वाला श्रोता जाता है तो पैसा पकड़ाता है, वो लड़की पकड़ती भी नहीं है। उसको जो कलाकार गवा रहा है, जो उसके गार्जियन है, वो गवा रहे हैं, वो पकड़ते हैं और उनका नाम लेकर के बोलती है। तो ये सम्मान उनका बढ़ता चढ़ता चला गया, मात्र ये बिरहा की देन है। नहीं तो उनको बहुत उपेक्षित दृष्टि से, हे दृष्टि से, गिरी हुई दृष्टि से उन लड़कियों को लोग देखते थे।